तुझसे कहेगा कि तू आगे कुछ नहीं कर पाएगा पर क्या वो लिखकर दे पाएगा अपनी पैर को सहारा देने के लिए वो ब्रेसिस पहना करती थी डॉक्टरों ने तो ये तक कह दिया था कि वो अगर उपर वाले ने आपको दो हाथ दो पैर दी हैं अच्छा खासा दिमाग दिया है और अगर फिर भी आप अपनी किस्मत को कोशते रहते हो या फिर जो आपके पास नहीं है उसके लिए रोते रहते हो बजाए उसको पाने की कोशिश करने के आप अपनी आसपास की कंडिशन को दोश देते रहते हो तो आपको ऐसे लोगों के बारे में सुनना चाहिए जिनोंने निराशा को आशा में बदला और रस्ते में आने वाले हर एक पत्थर को सफलता की सीडी में बदल दिया ऐसे लोग जो दुखी और उदास होने से इनकार कर देते हैं वो मायूसियों और नकामियाबियों को अपनी उपर हावी नहीं होने देते ऐसे ही लोगों में से एक की कहानी आज मैं आपको सुनाने वाला हूँ जो आपको बहुत हिम्मत देगी उनका नाम है विल्मा रुडोल्फ एक ऐसे लड़की जिसका जन्म गरीब परिवार में हुआ जब वो सिर्फ चार साल की थी तो उसे डबल निमोनिया और काला बुखार हो गया जिसकी वज़े से उसे फोलिय हुआ और उसका एक पैर खराब हो गया अपने पैर को सहारा देने के लिए वो ब्रेसिस पहना करती थी डॉक्टरों ने तो ये तक कह दिया था कि वो अब कभी चल नहीं पाएगी लेकिन विल्मा की मा ने उसकी बहुत हिम्मत बढ़ाई और कहा कि उपर वाले की दी हुई क्षमता, मेहनत और लगन से वो जो चाहे वो पा सकती है ये सुनकर विल्मा ने कहा कि वे दुनिया की सबसे तेज रनर बनना चाहती है 9 साल की उमर में डॉक्टरों के मना करने के बावजूद भी विल्मा ने ब्रेसिस को उतार दिया और पहला कदम उठाया जबकि डॉक्टरों ने कहा था कि वे कभी चल नहीं पाएगी 13 साल की होने पर उसने अपनी पहली रेस में हिस्सा लिया पर वो सबसे पीछे आई उसके बावजूद भी वे दूसरी तीसरी चोथी रेस में हिस्सा लेती रही और हमेशा आखरी स्तान पर आती रही वे तब तक कोशिश करती रही जब तक वो दिन नहीं आ गया जब उसने अपनी पहली रेस जीती पंदरा साल की उमर में विल्मा टैनेसी स्टेट उनिवरसिटी पहुची जहां पर उन्हें एड टेंपल नाम का एक कोच मिला विल्मा ने उन्हें अपनी ख्वाइश बताई और कहा कि वे दुनिया की सबसे तेज रनर बनना चाहती है तब टेंपल ने कहा तुमारी इसी इच्छा शक्ती की वज़े से तुमें कोई रोक नहीं पाएगा और मैं भी तुमारा साथ दूंगा आखिरकार वो दिन आई गया जब विल्मा ने ओलम्पिक में हिस्सा लिया ओलम्पिक में दुनिया के सर्वस्टेस्ट खिलाडियों का मुकाबला होता है विल्मा का मुकाबला उस वक्त की सर्वस्टेस्ट खिलाडी जूता हेन से था जो की कभी हारी नहीं थी विल्मा और जूता के बीच में पहला मुकाबला 100 मेटर की दोड का था और इसमें विल्मा ने जूता को आसानी से हरा कर पहला गोल्ड मेडल जीत लिया दूसरी दोड 200 मेटर की थी और इसमें विल्मा ने जूता को दूसरी बार हराया और दूसरा गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया तीसरी दोड 400 मीटर की रीले रेस थी और इसमें विलमा का मुकाबला एक बार फिर से जूता से ही था रीले के रेस में आखरी का हिस्सा टीम के सबसे तेज रेसर को दोड़ना होता है इसलिए विल्मा और जूता दोनों को अपनी अपनी टीमों के लिए दोड के आखरी हिस्से में दोडना था विल्मा के टीम के तीन लोग रीले रेस के आखरी तीन हिस्से में दोडे और असानी से बैटल बदली पर जब विल्मा के दोडने की बारी आई तो उसके हाथ से बैटल छूट गई लेकिन विल्मा ने देख लिया था कि दूसरे छोर से जूता हेन तेजी से दोड़ी चलिया रही है विल्मा ने गिरी हुई बैटल उठाई और मशीन की तरह ऐसी दोड़ी कि जूता को तीसरी बार भी हरा दिया और अपना तीसरा गोल्ड मैटल अपने नाम कर लिया ये बात इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गई कि एक लक्वा ग्रस्त महिला 1960 में उलम्पिक में दुनिया की सबसे तेज धाविका बनी अब विल्मा रॉडॉल्फ की इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है क्या आप जानते हैं इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि काम्याब लोग कठिनाईयों के बावजूद भी सफलता हासिल करते हैं ना कि तब जब उनके रस्ते में कठिनाईया हो ही नहीं जब हम ऐसे लोगों की कहानिया सुनते या पढ़ते हैं जिनोंने अपनी कमियों को खूबियों में बदला तो हमें नया जोश और नया उत्सा भर जाता है और यही A2 Motivation का मकसद है